नवदंपति के साथ वृद्धावस्था में भी पति पत्नी के संबंधों में दरारें आ रही हैं। रविवार को परिवार परामर्श केंद्र में एक ऐसा ही मामला सामने आया। शराब पीकर गाली गलौज और मारपीट करने पर महिला ने पुलिस से शिकायत कर दी। आरोप लगाया गया कि पति इस उम्र में बहू, बेटा और पोतों के सामने गाली गलौज करता है।
नवदंपति के साथ बुजुर्ग पति पत्नी के संबंधों में दरार आ रही है। सदर क्षेत्र का रहने वाला बुजुर्ग दंपति रविवार को परिवार परामर्श केंद्र में पहुंचा। शराब पीकर गाली गलौज और मारपीट करने से परेशान होकर महिला ने थाने में शिकायत की थी। इसके बाद मामला परिवार परामर्श केंद्र पहुंच गया। महिला का आरोप था कि पति शुरू से ही शराब पीकर मारपीट करता चला आ रहा है, लेकिन अब बहू बेटों और पोते पोती के सामने इस तरह की हरकत करने पर नागवार गुजर रहा है। पति को सबक सिखाने के लिए पुलिस से शिकायत की है।
केंद्र में अभी तक तो कुछ इस तरह के मामले आते थे कि केवल जो शादियां बहुत कम समय चलती थी, जैसे कि छः महीने हुए, एक साल हुआ, डेढ़ साल हुआ, इसके बीच ही आपसी झगड़े हो गए और दोनों के मन नहीं मिलते थे, किसी बात को लेके या परिवार को लेके आपस में झगड़े होते थे। लेकिन अब इस बार से एक दो बार से ये भी देखने को मिल रहा है, जिनकी शादी को सत्रह साल, बीस साल, तीस साल हो गए। अभी तो एक ऐसा मामला आया था जिनकी शादी को अड़तीस वर्ष हो गए, अड़तीस वर्ष साथ रहने के बाद भी परिवार परामर्श केंद्र में आ, महिला ने हमारे यहाँ एक रिपोर्ट लगाई कि पति दारू पीता है, झगड़ा करता है, मारपीट करता है और अब तो हद जब हो गई है जब वो नाती पोतों के सामने भी महिला को गाली देता है और दारू पीकर घर में आंकता है। तो इस तरह के दोनों को बुलाया हमने और दोनों का समझौता कराया है। जो बुजुर्ग हैं उन्होंने कहा कि वो आगे से ऐसा नहीं करेंगे, गाली नहीं देंगे, झगड़ा नहीं करेंगे और बहुत ज़्यादा दारू पीकर घर नहीं आएंगे।
महिला ने काउंसलर को बताया कि वह पति की हरकत से परेशान होकर बहन और बेटियों के पास रहने को मजबूर हो गई है। उसने घर से बाहर रहकर ही थाने में प्रार्थना पत्र दिया है। काउंसलर डॉक्टर अमित गौड़ ने काउंसलिंग कर दोनों का समझौता करा दिया। पति को भी इस तरह की हरकत न करने की हिदायत दी गई है। परिवार परामर्श केंद्र में बड़े घराने के मामले सामने आए। रामबाग क्षेत्र की रहने वाली युवती का विवाह करीब डेढ़ साल पूर्व हुआ है। लड़की न्यू Agra क्षेत्र स्थित एक कॉलेज से पीएचडी कर रही है, जबकि पति एक कंपनी में इंजीनियर है। विवाहिता का आरोप था कि उसका पति कई तरह के नशे करता है, इससे परेशान होकर मायके आ गई और शिकायत थाने में कर दी। वह करीब एक साल से मायके में रह रही है। विवाहिता का समझौता करा दिया गया। परिवार के लोगों ने जिम्मेदारी ली है कि लड़का भविष्य में नशा नहीं करेगा। Seanews के लिए उमेश शर्मा की रिपोर्ट।